साथियों नमस्कार, आपका चैनल Piping And Mechanical Gyan में हृदय की गहराई से स्वागत है। आज के इस वीडियो में जानेंगे scaffolding couplers या clamp क्या होता है, scaffolding coupler या clamp कितने प्रकार के होते हैं, scaffolding coupler या clamp का load capacity कितना होता है और Cup lock system के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कपलर्स या clamp क्या होता है। कपलर्स या clamp scaffolding में यूज होने वाले आवश्यक फिटिंग या कंपोनेंट है जो दूसरे पाइप या स्ट्रक्चर को जोड़ने के लिए यूज किया जाता है, जिसमें दो पाइप या स्ट्रक्चर को आसानी से टेम्पोररी होल्ड किया जा सके। अब जानते हैं कपलर्स या clamp कितने प्रकार के होते हैं। scaffolding में clamp अनेक प्रकार के होते हैं। इस वीडियो में आठ कपलर्स या clamp और कप लॉक तथा coupler के load capacity के बारे में जानते हैं। सबसे पहला है right angle coupler और डबल coupler. इसे fix clamp के नाम से भी जानते हैं। इसको ट्रांजम या रनर को स्टैंडर्ड के साथ दो पाइप को 90 डिग्री में कनेक्ट यानी जोड़ने के लिए किया जाता है। यह फिक्स होता है, यह बीच में से रोटेट यानी घूमता नहीं है, इसीलिए इसे right angle coupler कहा जाता है। इसका सेफ वर्किंग लोड या load capacity छह सौ सैंतीस के जी होता है। अगला है swivel coupler. इसे Chalu clamp भी कहा जाता है। इसे ब्रेसिंग, आउटर Rigger और दो पाइप को किसी भी एंगल में कनेक्ट यानी जोड़ने के लिए किया जाता है। यह clamp 20 से 360 डिग्री में घूमता है, इसीलिए इसे किसी भी डिग्री के पाइप को क्लैंपिंग किया जा सकता है। इसका सेफ वर्किंग लोड या load capacity छह सौ सैंतीस के जी होता है। इसका टॉर्किंग वैल्यू चौवन एन एम होता है। नेक्स्ट है पुटलॉक coupler या सिंगल coupler. इसको ट्रांजम या लेजर के साथ 90 डिग्री पर टो बोर्ड को कनेक्ट यानी जोड़ने के लिए किया जाता है। यह लाइट वेट के लिए यूज किया जाता है, जिसका सेफ वर्किंग लोड चौंसठ के जी होता है। अगला है गर्डर coupler या बीम क्लैंप। इसका उपयोग बीम या स्ट्रक्चर को पाइप के साथ कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। यह बीम के साथ यूज किया जाता है, इसीलिए इसे बीम क्लैंप कहा जाता है। यह ज़्यादातर हैंगिंग scaffolding में यूज किया जाता है। यह बीम के दोनों साइड यूज किया जाता है। इसका सेफ वर्किंग लोड या मैक्सिमम load capacity तीन हज़ार उनसठ के जी होता है। नेक्स्ट है BRC यानी कि board retaining coupler. इसे जाली clamp भी कहा जाता है। इसे सेफ्टी और इफिशियंसी के हिसाब से डिजाइन किया गया है, जो दो प्लैंक या बोर्ड के बीच और ट्रांसम को लॉक करने के लिए यूज किया जाता है, जिसके द्वारा काम करने के लिए सही और सिक्योर platform बनाया जा सके। इस clamp का सेफ वर्किंग लोड पाँच सौ पैंसठ के जी होता है। अगला है Ladder coupler. इसका उपयोग लेडर और scaffolding पाइप को सही और सुरक्षित रहने के लिए किया जाता है, जिससे लेडर को यूज करने पर लेडर गिरे नहीं। इसका उपयोग लेडर के साथ किया जाता है, इसीलिए इसे Ladder clamp भी कहते हैं। इसका सेफ वर्किंग लिमिट या load capacity पाँच सौ पचास के जी होता है।
अब उसके बाद है sleeve coupler या बॉक्स क्लैंप। इसका उपयोग scaffolding पाइप को हॉरिजॉन्टल यानी कि समतल या वर्टिकल यानी कि ऊर्ध्वाधर में पाइप को बाहर से कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। इसका भी load capacity 550 केजी होता है। अब अगला है जॉइंट पिन या स्पिगट। पाइप को हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल पोजीशन में पाइप के अंदर डालकर कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। इसका load capacity scaffolding पाइप के सेफ वर्किंग लोड के बराबर होता है। इसका यूज टेंशन लोड के लिए नहीं किया जाता। अब जानते हैं Cup lock system के बारे में। कपलॉक के द्वारा भी आसानी से इसका फोल्डिंग स्टेज बनाया जाता है। इन दोनों को कपलॉक बोलते हैं। यह टॉप कप है और यह बॉटम कप है। इस पाइप को स्टैंडर्ड बोलते हैं। इस पाइप को लेजर बोलते हैं। लेजर पाइप को स्टैंडर्ड पाइप के बॉटम कप में फंसाकर टॉप कप को चोट पहुंचाकर घुमा दिया जाता है, जिससे यह लॉक हो जाता है। इसीलिए इसे कप लॉक कहते हैं। और आज मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आपने हो सकता है सब्सक्राइब भी कर लिया हो, घंटी भी बजा दी हो, लेकिन अपने तीन चार दोस्तों को कम से कम फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करें कि वो भी बेल आइकन को प्रेस करें और वहां तक ये नोटिफिकेशन जा सके। अगर मेरे वीडियो से मदद होती हो तो हर बार मेरे रिक्वेस्ट किए बिना लाइक कर दिया करिए। मेरा वीडियो देखने के लिए आपको तहे दिल से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।